चलो इसको करो देखो खुद ट्राइ करो देखो होता है अगर एक पार्टिकिल है जिसका यहां पे दिया हुआ है कि वेलासिटी आपे ट्रेंड इंक्रीज फ्रॉम 20 टू 60 अगर वेलासिटी इंक्रीज हुई है कोई ट्रेंड है जिसकी वेलासिटी इंक्रीज हुगई है तो तो यह acceleration कितना हुगा, तो acceleration जो आ जाएगा, acceleration आ जाएगा, change in velocity, 60 minus 20 divided by, 60 minus 20 divided by 4, तो 60 minus 20, 40 divided by 4, is equal to 10 meter per second square, accelerate हो रही है, accelerate हो रही है, speed बढ़ रहा है, ठीक है, the distance traveled by the train in this period, इस period में distance traveled कितना होगा, तो distance traveled के लिए मैं क्या करूँ, जब हमको, s is equal to ut लगा दिया जाए, तो s is equal to ut, s is equal to ut plus half 80 square लगा जो यार, तो distance पता चल जाए, yes हमें निकालना initial velocity कितनी थी, तो 20 और time 4, 4 और plus half, accelerate हो रही है, तो x less than 10, और यह time t का square, 4 का square तो इसको पूरा solve कर लो, calculate कर लो, इसको कितना आ जा रहा है, ठीक है, यह आ जा जा रहा है, यह आ जाएगा, 880, 80 और 80, 160, 160 जो है, फर्स्ट आप्शन सही है, ठीक है, चलो, यह कर लो, efect्व हाएग, कर दो,ई्स तो जो, ैंगा हाँ 19, 지금 तो घसको करता, बृट लो, झाल झाल